हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग class 10 का urdu का objective हैंड नोट्स का जो है पार्ट 7 करने वाले हैं। इसके पहले भी 6 पार्ट चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, उसको आप लोग जाकर देख लेना। ये तो हैंड नोट्स की बात हो गई। इसके अलावा जो है हमने जैक बोर्ड का, अ, मॉडल question paper इस साल का 24 वाला भी, 23 वाला भी और जितने भी प्रीवियस ईयर थे सबने मैंने अपलोड कर दिया है। प्लेलिस्ट पर जाकर सबको देख लीजिए, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको देखना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना आपकी तैयारी बिल्कुल अधूरी है, ठीक है। तो उसको ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। इसके अलावा जो है आप हमारे WhatsApp group को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए क्या है आपका, आईसीएस का इम्तिहान कौन पास किया था? ये जो आईसीएस का इम्तिहान था उसको किसने पास किया था? तो वहीद ने पास किया था, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 2 पे, कह रहा है वहीद ने कितने साल की उम्र में गांव छोड़ा था? तो वहीद ने 12 साल की उम्र में गांव को छोड़ दिया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 3 पे, कह रहा है कि बहू बेगम ने कहाँ की तालीम हासिल की थी? तो यूरोप की तालीम हासिल करी थी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 4 पे, कह रहा है कि बहू बेगम कैसी खातून थी? तो तालीम याफ्ता खातून थी। क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं, कह रहा है अफसाना आईसीएस का मरकजी किरदार कौन है? तो वहीद है। कौन है? तो वहीद है। अफसाना अपना अफसाना बासी फूल के मुसन्निफ़ कौन है? तो अली अब्बास हुसैनी। अफसाना बासी फूल के मुसन्निफ़ कौन है? अली अब्बास हुसैनी, ठीक है। देखिए रेड, अ, लेखक सबका नाम भी आता है, तो लेखक का नाम मैंने ट्रिक से याद करवा दिया है, ठीक है। तो वो वाला वीडियो जरूर देख लीजिएगा ट्रिक से। ट्रिक वाला वीडियो आप लोगों को देखना बहुत ज़रूरी है, वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। जैसे ही आप हमारा प्लेलिस्ट ओपन करोगे तो लेखक का नाम ट्रिक से वहाँ पे दिख जाएगा, उसको देख कर जाइएगा। लेखक का एकदम लेखक का नाम से जान लीजिए कि 5 सवाल आपका वहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है ना। तो उसको एकदम ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। अफसाना दो फरलांग लंबी सड़क का मरकज़ी किरदार कौन है? तो गोरे हैं। कौन है? गोरे हैं। और उसके बाद है हमारा नेक्स्ट सवाल है, फ़कीर किस वक्त आराम फरमाने का आदी था? तो दोपहर के वक्त। किस वक्त आराम फरमाने का वो आदी था? दोपहर के वक्त आराम फरमाता था। उसके बाद है हमारा फ़कीर मुसन्निफ़ से कितनी, अ, तनख्वाह मांगती थी, मांगी थी? तो 30 रुपये। कितने मांगी थी? 30 रुपये। अफसाना फ़कीर का मुसन्निफ़ कौन है? तो अजीम बेग चुगताई, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है हमारा मुसन्निफ़ ने गुल्ली डंडे को खेलों का राजा क्यों कहा? सस्ता होने के कारण, क्योंकि गुल्ली डंडा क्या होता है? सस्ता होता है, आसानी से उपलब्ध हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 12 पे आइए, कह रहा है अफसाना गुल्ली डंडा का मुसन्निफ़ कौन है? तो प्रेमचंद। अफसाना गुल्ली डंडा का मुसन्निफ़ कौन है? प्रेमचंद है। उसके बाद है हमारा गुल-, गुलशन में फिरूं कि है शहर शोहरा देखूं किसकी रुबाई है? तो मीर अनिस की रुबाई है, याद रखिएगा। रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? तो चार मिसरे होते हैं, याद रखना है आप सभी को। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कह रहा है जंग आज़ादी से मुतासिर होकर कौन सी नज़्म लिखी गई थी? तो नज़्म आंधी। कौन सी लिखी गई थी? नज़्म आंधी लिखी गई थी, याद रखना है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए।